जब हमें सेवा प्रदाता सर्विस प्रोवाइडर का बिल मिलता है, तब हम उसे जेवी के द्वारा डालते हैं। व्यावहारिकता में या वास्तव में ये ट्रांजैक्शन एक ही दिन में नहीं होंगे, परंतु हम सिर्फ़ समझने के लिए ऐसा कर रहे हैं। जर्नल एंट्री करने के पहले हम टैक्स कॉन्फ़िगरेशन में से वाउचर एंट्री के समय टैक्स रेट्स बदलने की इजाज़त हटा देंगे। हमें टेक्नोसर्व इंडिया लिमिटेड से एक बिल मिलता है और हम उसे अपने खातों में चढ़ाएँगे। नया जर्नल वाउचर बनाने के लिए हम F2 दबाएँगे या J प्रेस करेंगे। कंसल्टेंसी एक्सपेंसेस को डेबिट करेंगे। नरेशन होगी अप्रैल माह के लिए consultancy charges ten thousand rupees. Technoserve India limited, tab tab, credit amount अपने आप आ जाएगी। जैसे ही हम टैब की दबाकर इससे बाहर आएँगे, अपने आप TDS Deduction विंडो खुल जाएगी और टीडीएस की गणना हो जाती है। अब हम देख रहे हैं कि टीडीएस रेट्स बदले नहीं जा सकते हैं। अब तक का कुल टीडीएस होता है पाँच सौ साठ रुपए। अब तक हम दो सौ अस्सी रुपए काट चुके हैं। यह हमने सेवा प्रदाता को अग्रिम भुगतान करते वक्त काटा था, इसलिए इस वाउचर में दो सौ अस्सी रुपए और टीडीएस कटेगा। जैसे ही हम ओके दबाते हैं, दो टीडीएस से संबंधित एंट्रीज इस वाउचर में जोड़ देता है, जिसमें बिल में से टीडीएस काटने बाबत विस्तृत नरेशन भी है। यह एक अनुपम, पारदर्शी एवं अपने आप होने वाली प्रक्रिया है, जिसमें टीडीएस उसी वाउचर में कट जाता है जिसमें आप बिल की एंट्री करते हैं। यदि आप टीडीएस की गणना फिर से देखना चाहते हैं तो पार्टी के खाते वाली लाइन में जाकर F2 की दबाइए। हम सपोर्टिंग कागजात पेपर क्लिप बटन दबाकर जोड़ सकते हैं। अब हम सेव एंड प्रिंट दबाएँगे और यह जर्नल वाउचर दिखा रहा है। 34 TDS final payment. अब हम टेक्नोसर्व का बचा हुआ भुगतान करेंगे। इसके लिए हम पहले से खुले हुए पेमेंट वाउचर विंडो पर जाएँगे और State Bank of India select करेंगे। वाउचर नंबर अपने आप आ जाएगा। Narration final payment of.